को समात किया जा सकता है महोदै आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आज कल फेहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूं महोदै तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चितरों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ महोदै आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंक्यों के बंगलों की आकाओं की नाखवनी हसती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है जब एक के चोटियां चली गई और आपके लिए तो एक आदमी मराहस साहब मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई महोदै किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि इतिहास गवाह है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परि परिखन के लिए कि लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को यह निर्णे लेना पड़ता है कि चाहें वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो यह समाझ हमें छोड़ेग नहीं तिल का ताड़ बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि महोदै फूल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनका पर दो ये मुम्किन नहीं जो हाथ बांदे सेना के ऐसे मानवादिकार का पालन संभाब नहीं महोदै आज सत्यनिष्ठा के मार्क पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंक वादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से नि आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हम ही तो बुनियाद है आंत्रिक खड़ा नहीं हुआ परंतु जब जेनियु विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की वेटी अपनी भाती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुसकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने दें मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नियाई प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोज नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपानला करते दर्ती के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिन चैभरत